नमस्ते और वेलकम टी माई चानल, मैं हूँ शेफ निकिता और आज मैं आपको सिखाऊंगी जोदपूरी स्टाइल, I mean जोदपूर का बहुत ही फेमस मिरशी वड़ा की रेसिपी, बट इसे जानने के लिए सबसे पहले आप मेरे चानल को करिए सबस्क्राइब और साथ ही सबसे पहले हम एक बोल लेंगे और उसमें डालेंगे डेर कब बेसन और इससे पाने डालके बहुत अच्छा सा घोल बनाएंगे आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसा ही उसके बाद इसमें हम डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार, हल्थी पाउडर करिबन हाफ टेबल स्पून, साथी साथ रेड चिली पाउडर, हाफ टेबल स्पून, बेकिंग सोडा, बहुत ही थोड़ा सा और साथी साथ हम अजवाइन को हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे और फिर इसे मिक्स कर लेंगे और हमारा बेसन का बैटर बनके बिलकुल ही तयारे इ इसमें डालेंगे अधरक, रुमध Рभ, अध्रव करद्यू कर्या हुँआ, आप यहाँ पे 2 इंच रव करद्यू कर्या हुआ है और इसे सोटे करेंगे उसके बाद इसमें हम डालेंगे हरा मिर्च। और उसे भी अच्छी से चलाकि कुष दिर तक सोटे कर लेंगे फिर हम एक चमत चीरा, यह नॉर्मल जीरा है, शाही जीरा भी आप यूज़ कर सकते हैं, और इसे साटे करने के बाद इसमें हम डालेंगे boiled mashed potatoes, अगर आपकी मिर्ची का quantity 6 है, तो आप 6 potatoes यूज़ करें, अगर आपकी मिर्ची की quantity is 12 है, तो आप 12 potatoes यूज़ करें, और इसे हम कुछ इस तरीके से mix कर लेंगे अद्रक और मिर्ची के साथ, प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर तरीके से mix करने के बाद इसमें हम डालेंगे 2 चमत हल्दी पाउडर, साथी साथ 1 चमत जीरा पाउडर, 4 चमत धनिया पाउडर, साथी साथ इसमें हम डालेंगे 2 बड़ा चमत अमचूर पाउडर और एक बड़ा चमत लाल मिर्ची पाउडर नमक स्वाद अनुसार, उसके बाद इसे हम प्रॉपर तरीके से mix कर लेंगे, लास्ट में हम डालेंगे गरम मसाला, 2 से 3 चमत जिससे इसमें थोड़ा तीखा पन आए, और उसके बाद इसके अंदर डालेंगे धनिया पत्ता चौब किया हुआ, उसके बाद इसे हम mix कर लेंगे, mix करने के बाद हमारा आलू भी बनके पिल्कुल ही तयार है, यह हमारा दोनों ही तयार है, अब आते हैं मिर्ची के तरफ, मिर्ची को हम बीच से slit कर लेंगे, कुछ इस तरीके से, और उसके बाद इसके अंदर का जो भी बीच है, वो हम छोटे चाकू के मदद से निकाल लेंगे, अगर आपका मिर्ची थोड़ा सा जादा अगर क्रैक हो जा रहा है, या कुछ भी हो जा रहा है, तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना ले, क्योंकि इसके अंदर हम आलू फिल करने वाले हैं, और उसके आलू से कवर करके बेसन में लपेड के चानने वाले हैं, तो मिर्ची अगर हलका सा भी थोड़ा सा इधर से फट जा रहा है, ये बीज निकालते टाइम, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, ये बिल्कुल ही नॉर्मल है, और बस इसी तरीके से हम सारे मिर्ची के बीज निकाल लेंगे, उसके बाद इसके अंदर हम आलू फिल करेंगे, कुछ इस तरीके से, प्रॉपर तरीके से अंदर में आलू फिल करने के बाद, हम बाहर से भी आलू को कवर कर देंगे, कुछ इस तरीके से हादों के मदद से हम आलू से इसे कवर कर देंगे ये मिर्ची तीखा बिल्कुल भी नहीं होता है इसलिए आलू का मिक्षर आप थोड़ा सा चटपटा बनाए सो दाट ये मिर्ची वड़ा खाने में बहुत ही जादा यम्मी लगे उसके बाद हम गैस में कठाई रखेंगे और तेल गरम होने तक रख देंगे उधर तेल गरम हो चुका है तब इस मिर्ची वड़ा को हम बेसन में कुछ इस तरीकी से डिप कर देंगे और चारो और से इसे कवर कर देंगे बेसन बैटर के साथ और फिर तेल में हम मिर्ची वड़ा डाल देगे फराई होने के लिए और कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे कि आपका मिर्ची वड़ा जो है वो प्रॉपर तरीके से फराई हो रहा है और जब यह हलका सा ब्राउनिश टाइप में हो जाए तब इसे बहार निकाल दे, आप इसे ज़्यादा लाल ना करें और उसके बाद आप इसे वही वापस निकाल दे और आप देखेंगे कि कुछी सेकेंड्स में तेल पूरा निकल जाएगा और आप इसे एक टीशू पेपर के उपर निकाल दे और हमारा मिर्ची वड़ा बनके पिलकुल ही तयार है आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा मिर्ची वड़ा बनके तयार है अब इसे सर्फ करने के लिए मैंने यहाँ पे एक मिर्ची वड़ा लिया और उसे डैगनली कट कर दिया यानि टेड़ा कट किया और आप देख सकते हैं ये मिर्ची वड़ा कितना ही सादा पर्फेक्ट बनके तयार है गाइस अगर आपको मेरा ये रेसेपी अच्छा लगा तो अभी मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे और इस तरीके से मैंने कुछ और मिर्ची वड़ा को काट दिया है इसके बाद इसे हम प्लेटिंग करेंगे प्लेटिंग करने का तरीका भिलकुल आपके उपर है ये जस्ट मैं ऐसे वीडियो के लिए कर रहे हूँ और आई होप काईस के आपको मेरा ये प्लेटिंग बहुत ही अच्छा लग रहा है ये जोदपूर फेमस है पेट ऐसा कुछ नहीं है कि आप इसे कहीं और नहीं खा सकते ये बहुत ही तेस्टी, बहुत ही दिलेशिस और बहुत ही यमी है आप इस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और हाँ मेरे चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और मझे फेस्बूक और इंस्टा पे ज़रूर से ज़रूर फॉलो करें और एक बहुत ही बड़ी खुशकबरी है कि मैं एक कॉन्टेस्ट लाने वाली हूँ जिसमें आप जीत सकते हैं वंडर शेफ का कीचिन का कोई भी यो टैंसिल सो गाइज मेरे चानल को सब्सक्राइब और नीचे कामेंट ज़रूर कीजे बाई बाई